हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको 2013 की एक रियल लाइफ स्टोरी पर बेस्ड वे बैक होम ये मूवी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इस मूवी में एक मदर एक अलग कंट्री में अरेस्ट हो जाती है। इसने जो क्राइम किया होता है ये जाने अनजाने में इससे हो जाता है। अब ये फैमिली क्या करेंगे अब हम इस मूवी में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है और यून हमें पेरिस एयरपोर्ट पर दिखती है। एयरपोर्ट की जो अथॉरिटी होती है इसको इस पर शक हो जाता है और ये यहाँ अरेस्ट हो जाती है। अब इसकी बैक स्टोरी हम देखेंगे। हमें हमारे दो मेन कैरेक्टर दिखते हैं, यून और जोंग। यून वाइफ है और जोंग उसका हस्बैंड है। ये दोनों एक कार रिपेयरिंग शॉप चलाते हैं। यून भी आज गाड़ी को साफ कर रही होती है तभी एक स्पाइडर उसे दिखता है। उसका हस्बैंड उसे बुलाता है तो स्पाइडर मर जाता है। आज उसके हस्बैंड के बहुत सारे फ्रेंड्स आने वाले होते हैं। ये कहती है कि मैंने आज स्पाइडर को मार दिया है, ये अपशगुन है, आज उन्हें आने से मना कर दो। हस्बैंड कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता, मेरे जो फ्रेंड्स हैं ये मेरी फैमिली की तरह है, ये कभी भी आ जा सकते हैं, कोई हमें प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये इनकी कन्वर्सेशन चल रही होती है तभी मुंदो आ जाता है। मुंदो वही फ्रेंड्स में से एक है जो इनसे मिलने आने वाला था। मुंदो बहुत दिनों से गायब था। वो कहाँ था, क्या कर रहा था, किसी को कुछ भी पता नहीं है। रात में जब ये डिनर कर रहे होते हैं तो और दो फ्रेंड आते हैं। इन फ्रेंड्स में से एक बिजनेसमैन होता है, एक कंप्यूटर की शॉप चलाता है और एक मुंदो होता है। ये एक दूसरे से अपना हाल चाल पूछते हैं। मुंदो को पूछने पर कि वो क्या करता है, एक स्टोरी मेकअप कर देता है। इसने सोना फाइंड किया है और पिछले तीन सालों से वो यही था। जो बिजनेसमैन फ्रेंड होता है उसे जब पूछा जाता है तो कहता है योन और जोंग इन दोनों ने मुझे बहुत हेल्प की है मेरे बिजनेस को लेकर, इन्हीं वजह से मैं स्टैंड हो चुका हूँ। और तीसरा जो फ्रेंड है कंप्यूटर सेंटर चलाता है। इस रात इन सब फ्रेंड की रीयूनियन हो जाती है। नेक्स्ट दिन जैसे एक फैमिली की मॉर्निंग रूटीन होती है वैसे इनकी रूटीन चलती है। यून अपनी बेटी की हेल्थ बनाती है और अब वो स्कूल जाने वाली होती है। जब जोंग और डॉटर ये दोनों घर से बाहर चले जाते हैं और यून अकेली होती है तभी बिजनेसमैन फ्रेंड वहाँ आता है। ये यूंग से खाना मांगता है और कहता है कि बहुत दिन हो चुके हैं, मैं तुम्हारे हाथ का खाना ही नहीं खाया था, इसलिए मुझे याद आ गई और मैं आ गया। यून भी उससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछती। रात में पुलिस को इसी बिजनेसमैन फ्रेंड की बॉडी मिलती है। इसने सुसाइड कर ली होती है। इस पर बहुत ज़्यादा डेप्ट हो जाती है और ये सहन नहीं कर पाता। इसके बाद जोंग और यून को बैंक में बुलाया जाता है। बैंक वाले उसे कहते हैं कि तुम पर टू हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स का लोन है। एक्चुअल में जो बिजनेसमैन फ्रेंड था इसने लोन लिया था। एज अ गारंटी जोंग ने इसके लिए साइन की थी, पर जोंग ने सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स के लिए ये साइन दी थी। इसे पता ही नहीं था कि टू हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स है। अब ये दोनों बहुत ही ज़्यादा ट्रबल में आ जाते हैं। जिस हाउस में वो रहते थे इस हाउस को उन्हें सेल करना पड़ता है। अभी भी लोन बहुत है तो एक छोटे से घर में जाकर रेंट पे उन्हें रहना पड़ता है। इनकी फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ही ख़राब होती है तो इनके फ्रेंड मुंदो के पास वो आते हैं। इसने कहा था इसे गोल्ड माइन मिली है तो इसके पास पैसे होंगे, ऐसा होने लगता है। जब ये मुंदो के पास आता है तो मुंदो कहता है कि मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दे सकता हूँ, फोर थाउजेंड डॉलर सिर्फ तीन दिनों के काम के लिए ये वो उन्हें डील दे रहा होता है। ये काम जब उन्हें समझाता है तो ये होता है कि एयरपोर्ट पर जाना है और अपने लगेज में बहुत सारा सामान रखना है। उन्हें कहता है कि एक स्टोन से जो तुम्हें इंपोर्ट करके लाना है।
बस तीन दिनों में तुम वापस आ जाओगे और चार हज़ार डॉलर्स तुम्हारे हो जाएंगे। यून को ये बहुत ही सस्पिशियस लगता है। जोंग कहता है कि इस पर सोचकर मैं तुम्हें बताऊंगा। जब रात होती है तो मुंदो से जोंग बात कर रहा होता है। यून उसे कह रही होती है कि ये काम तुम्हें नहीं करना चाहिए, पर जोंग उसकी मानने नहीं वाला होता। बहुत ज़्यादा लोन उस पर होता है और ये कैसे पे करेगा, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। जब ये बात कर रहे होते हैं तब जोंग को पता चलता है कि इस काम के लिए सिर्फ लेडीज़ लगने वाली है। जोंग ये काम नहीं कर सकता तो ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हो जाता है। अब जिस नए घर में वो पहुंच चुके हैं तो इसकी जो लैंडलॉर्ड है ये उन्हें अब डांट रही होती है। बहुत दिनों से इन्होंने रेंट भी नहीं दिया होता। अब दो तीन दिन गुजर जाते हैं, जोंग घर पर ही नहीं आता। कंटिन्यूसली वो काम कर रहा होता है, यानी कि बहुत सारे पैसे वो ला सके। डॉक्टर यून से पूछती है कि फादर कहाँ है, पर इसके पास ज़्यादा कुछ आंसर्स नहीं होते। अब यून को महसूस होता है कितनी बड़ी प्रॉब्लम उन्हें आ चुकी है। फिर वो मुंदो को कॉल लगाती है। वो कहती है कि इस काम के लिए मैं रेडी हूँ। अपने बेटी को वो बाजार में लेकर जाती है। घर आते वक्त एक टॉय के शॉप में डॉटर रुकती है। इसे एक बड़ी सी डॉल चाहिए होती है, पर यून के पास इतने पैसे नहीं होते तो एक छोटी सी डॉल उसे ले लेती है। डॉटर को कोल्ड लग रहा होता है तो अपने कंधे पर यून उसे बिठा लेती है। उसे कहती है कि थोड़े दिन तक मैं यहाँ से बाहर जाने वाली हूँ, तुम्हें अच्छे से रहना है। सब इंस्ट्रक्शन उसे देकर वो चली जाती है। जोंग जब घर पर आता है उसे फ्रिज के ऊपर नोट मिलती है कि थोड़े दिनों के लिए बाहर जा रही हूँ। यून ने अपनी डॉटर को उसके एंड के यहाँ छोड़ा हुआ होता है। मूवी के फर्स्ट में हमने देखा था कि यून एयरपोर्ट पर पकड़ी जा चुकी है। अब यही वो सीन है और उसका लगेज पकड़ा जाता है। जब ये चेक किया जाता है तो इसमें बहुत सारी कोकेन होती है। 150 मिलियन यूरोस की ये कोकेन होती है। मुंदो ने उसे बताया था कि अगर वो पकड़ी गई तो कस्टम वालों को पैसे दे देना, पर ये यहाँ काम नहीं करता। ये उसने झूठ बोला था। उसे अब जेल में डाल दिया जाता है। मुंदो की जो गर्लफ्रेंड होती है ये भी पकड़ी जाती है, इसे भी जेल में डाल दिया जाता है। अब जोंग को इस सब इंसिडेंट के बारे में पता चल चुका है। ये पुलिस के पास आता है। उन्हें कहता है कि उसे पता ही नहीं था, उसे लगा था कि ये स्टोन से, अगर उसे पता होता कि ये कोकेन है तो ये कभी भी नहीं करती। पुलिस कहती है कि हमें सिर्फ मुंदो को पकड़ना है, अगर वो पकड़ा गया और उसने टेस्टिमोनी दे दी तुम्हारी वाइफ फ्री हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। जाते जाते वो जोंग को अपनी पी करने के लिए बोलते हैं। इस पर भी पुलिस को शक होता है। यह भी अपनी वाइफ को ये काम करवा सकता है, इसलिए इसको भी पी सैंपल और हेयर सैंपल देना पड़ता है। डॉटर अपनी मदर उसे देख नहीं रही तो उसे बहुत ही परेशान करती है। जोंग उस पर चिढ़ जाता है, उसे बहुत बुरा लगता है। मुंदो की जो गर्लफ्रेंड जो पकड़ी जा चुकी होती है वो एज अ सस्पिशंस पकड़ी जा चुकी होती है। इसके पास कोकेन नहीं होता तो उसे छोड़ दिया जाता है। कोरियन एम्बेसी से आई हुई एक लेडी वहाँ होती है। यून उससे पूछती है कि ये क्या हो रहा है। उसे अपने हस्बैंड को कॉल करना है, ये भी उसे बताती है। ये बहुत ही स्ट्रिक्ट होती है और कहती है कि मैं फ्रेंच एम्बेसी के लिए काम करती हूँ, तुम जब प्रिजन में पहुंच जाओगे तब लेटर लिखना। जोंग पुलिस के पास आया हुआ होता है और कोरियन एम्बेसी को ये सब इन्फॉर्म किया जाता है। पुलिस ऑफिसर उसे कहता है थोड़े दिनों बाद तुम एम्बेसी को कॉल करना, ये जो सब मैटर है इसे वो देख लेंगे। अब हमें कोरियन एम्बेसी का ऑफिस दिखाया जाता है। यहाँ पे ये जो सब मैटर हुआ है एक बॉस को एक एम्प्लॉय समझा रहा होता है।
बॉस उसे कहता है कि ये जो सब हुआ है ये हमारे लिए डिसग्रेस है, इस पर वो ज़्यादा ध्यान नहीं देने वाले होते। ये जो एम्प्लॉय होता है इसका नाम देयुन होता है। अब हमें दिखता है कि देयुन पेरिस में आ चुका है और यून से वो मिलता है। उसे कुछ पेपर साइन करने के लिए बोलता है, टूथब्रश वगैरह कुछ सामान उसे देकर जाता है। यून कहती है कि मुझे मेरे हस्बैंड से बात करनी है। देयुन कहता है कि फ्रेंच लॉ बहुत ही कड़क है, तुम अपने हस्बैंड से बात नहीं कर पाओगे, जब तुम प्रिजन में जाओगे तभी तुम लेटर लिख पाओगे। ये बहुत ही गिड़गिड़ा रही होती है तो प्रिजन गार्ड को इस पर दया आ जाती है। इसे कॉल करने के लिए वो परमिशन दे देता है। जब ये कॉल लगाती है तब जोंग बिजी होता है। जो कर्जा उसने लिया होता है ये उसे चुकता करना पड़ रहा है तो इसके कॉल्स उसे आने लग जाते हैं। लास्ट चांस में यून का कॉल लग जाता है। वो जोंग से पूछती है कि इतना टाइम क्यों लगा दिया। जोंग कहता है कि ऐसे तुम कैसे चली गई थी, क्या हुआ था, ये सब उसे पूछता है। यून को अपनी डॉटर से बात करना होता है। इनकी बेटी कार में होती है और ये रास्ते के एक साइड पर होता है। ये भागते भागते वहाँ जाता है पर यून का टाइम खत्म हो जाता है। वो अपनी डॉटर से बात नहीं कर पाती है। नेक्स्ट दिन मुंदो की गर्लफ्रेंड कोरिया में आ जाती है। वो पुलिस स्टेशन में होती है तो जोंग भी वहाँ आता है। उसे पूछता है कि तुम कैसे आ गए और कैसे यून वहाँ है। वो बहुत ही उस पर चिढ़ गया होता है। पुलिस ऑफिसर कहता है कि इन्वेस्टिगेशन चल रही है, तुम इसमें ज़्यादा इंटरफेयर मत करो। यून ज़्यादा ही आवाज़ उठाता है तो वो कहता है कि तुमने एक गुनहगार से शादी की थी, इसमें हमारा कोई दोष नहीं है, तुम किसी को भी ब्लेम नहीं कर सकते। उसे वहाँ से जाने के लिए बोलता है। तो मुंदो की गर्लफ्रेंड भी आती है। मुंदो की गर्लफ्रेंड उससे कहती है ताइवान नाम का एक आदमी था, ये मुंदो का बहुत अच्छा फ्रेंड था, अगर तुम उसे ढूंढ लो मुंदो को भी तुम ढूंढ सकते हो। अब थोड़े दिन हो जाते हैं तो जोंग कोरियन एम्बेसी को कॉल लगाता है। यहाँ पे देयोन उससे बात कर रहा होता है। देयोंग इसे कहता है कि ये जो क्राइम हुआ है इसकी हियरिंग होने में चार मंथ लगेंगे। योंग उसे पूछता है कि तब तक के लिए मैं क्या कर सकता हूँ। देयोंग उसे कहता है कि अच्छा सा एक लॉयर ढूंढ लो, इसके लिए भी बहुत सारे पैसे अब योंग को लगेंगे। देयोंग अपने ऑफिसर के पास जाता है। वो कहता है कि अगर हमने पिटीशन साइन की, अगर आपने फ्रांस के एम्बेसी से डायरेक्टली बात की तो हम ये जो पीरियड है यानी कि फोर मंथ ये घटा सकते हैं, डायरेक्टली हम ट्रायल में जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदा इससे हो सकता है। ये जो ऑफिसर है इसको इसमें इन्वॉल्व नहीं होना, इसलिए इसको ये मना कर देता है। योंग जब घर पर आता है तो उसका पूरा सामान रास्ते पर होता है, ये रेंट पे नहीं कर पा रहा, इसी वजह से ये होता है। हमें दिखता है कि यून उसे लेटर लिख रही है। इसमें उससे पूछती है अब तो बहुत ज़्यादा ठंडी हो गई। उसकी डॉटर का ख्याल रखने के लिए उसे बोलता है। उसे कोल्ड हुआ है या नहीं ये उससे पूछती है। इसे कहती है कि कंफर्टेबल है, इसके लिए वरी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यून प्रिजन में होती है तब एक गार्ड आती है, उसे कहती है कि तुम्हारा ट्रांसफ़र हो रहा है। यून को इसकी भाषा समझ में नहीं आती पर यहाँ से उसे जाना है ये उसे पता होता है। उनसे पूछती है क्या मैं कोरिया जा रही हूँ, कोरिया के प्रिजन में रहूँगी, पर ये वहाँ नहीं जा रही होती। इसे फ्लाइट से ले जाया जाता है और एक आइलैंड में एक जेल होती है, वहाँ उसे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ये जेल बहुत ही स्ट्रिक्ट होती है। यहाँ की गार्ड्स जो होती है ये बहुत ही जालिम होती है। यून को इनकी भाषा समझ में नहीं आती तो कम्युनिकेशन का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम इसे होता है। जब रात होती है तो उसके पास गार्ड्स आती है, इसे कुछ गोलियां देती है, इसे लेनी होती है पर ये ले नहीं रही होती है।
इसे फिर ये मारते हैं और ज़बरदस्ती ये उसे लेनी पड़ती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है ये जो योंग है ये मुंदो के ऑफिस में आ चुका है। अगर वो मुंदो को ढूंढ लेगा तो यून की सज़ा कम हो सकती है, उसे सज़ा भी नहीं हो सकती। ऑफिस में जब वो आता है तब और कुछ गुंडे वहाँ आए हुए होते हैं। इन्हें लगता है कि मुंदो का फ्रेंड है तो इसे बहुत मारते हैं। योंग को फिर वो अपने बॉस के पास लेकर आते हैं। जो सब सिचुएशन हुई है ये योंग उन्हें समझाता है। बॉस को बहुत ही बुरा लगता है कि ये भी उनके जैसा ही है। ये जो गैंगस्टर बॉस है इसके भी पैसे लेकर मुंदो भाग चुका था। जोंग उसे कहता है कि मुंदो को तुम्हें भी ढूंढना है और मुझे भी ढूंढना है, हम दोनों एक साथ काम कर सकते हैं। पर यह गैंगस्टर उसकी इंसल्ट कर कर उसे घर भेज देता है। जोंग पर बहुत सारा लोन अभी है तो उसे बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है। उसके डॉटर का ख्याल अच्छे से नहीं रख पाएगा तो डॉटर की जो एंड होती है वह छोड़कर उसे चला जाता है। यून को जेल में बहुत ही तकलीफ होती है। ये जो खाना खा रही होती है ये दूसरी इनमेट्स इसका खाना सब छीन लेती है। रात में फ्लोर पर जो बेड क्रम्स पड़े हुए होते हैं ये खाकर वो सो जाती है। जो मुंदो के ऑफिस में गया था, बहुत सारी रिसिप्ट वहाँ से उसने लाई है। एक एक रिसिप्ट को वो कॉल करता है, उसे कुछ ना कुछ तो एविडेंस चाहिए होता है, उसे कुछ ना कुछ तो पता चाहिए होता है कि मुंदो कहाँ है। ये बहुत सारी जगह कॉल लगाता है और तैवांग और मुंदो इन दोनों का पता ढूंढता है। एक वॉच की शॉप में एक कॉल लगती है। मुंदो जहाँ है ये इन्हें पता है। जोंग फिर इस शॉप में जाता है। शॉप में जाने के बाद मुंदो के नाम की जो घड़ियाँ होती है ये उसे दिखाई जाती है। इस शॉप के पीछे मुंदो का सब ऑपरेशन चलता है और मुंदो को मिलने का ये कीवर्ड होता है। जोंग को इन वॉचेस में से एक वॉच चूज करना पड़ेगा और जो दुकानदार है इसे पता चल जाएगा कि क्या काम मुंदो के पास इसका है। जोंग को ये समझ में नहीं आता तो वहाँ से चला जाता है। पुलिस इस पर बिलीव नहीं करती। जो इंस्पेक्टर होता है वो कहता है कि ये सब तुम कहानियाँ बना रहे हो, इससे अंडरग्राउंड ऑपरेशंस वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं होता। अपने कलीग को ये सब बताता है और ये दोनों हंसते हैं। बातों बातों में तैवांग का नाम भी जोंग ने बताया होता है। ये पुलिस ऑफिसर अपने कलीग को ये बताता है। कलीग को क्लिक होता है, वो कहता है कि ये मोस्ट वांटेड है, इनकी लिस्ट पर तैवांग होता है। जब जोंग इस शॉप के बाहर होता है तो तैवांग उसे देखता है। ये इसके पास से ही जाता है, इसके पीछे भागता है, पर ये कुछ ढूंढ नहीं पाता। नेक्स्ट सीन में यून की जेल हमें दिखाई गई है। इस जेल में एक अमेरिकन होती है। ये यून की सेलमेट होती है। जो दूसरे कैदी होते हैं इससे इसकी ज़्यादा कुछ जमती नहीं। इन दोनों में बहुत बड़ी लड़ाई हो जाती है। इसमें यून को भी बहुत मारते हैं। यह जो अमेरिकन है फिर अपने सेल में रो रही होती है। ये अमेरिकन जब मार खा रही थी तो उसका एक किचन नीचे गिर गया था। इसमें ये अमेरिकन और उसकी मदर का फोटो था। यून फिर ये किचन उसे देती है। उसे कहती है कि मैं भी मदर हूँ, मुझे पता है कि तुम कैसे महसूस कर रही हो, पर तुम्हें रोना नहीं है। अगर तुम्हारी मदर को पता चला कि तुम रो रही हो तो उसे बहुत ही बुरा लगेगा। यह अमेरिकन फिर इसे हग करती है और यहाँ रोने लग जाती है। ये अच्छी बेस्ट फ्रेंड अब यहाँ से हो जाती है। जोंग जो होता है तैवांग के साथ जो इंसिडेंट हुआ है ये सब वो गैंगस्टर को बता देता है। गैंगस्टर बहुत ही रिसोर्सफुल होता है, उसे पता होता है कि कैसे इसका पता निकालना है। अपने आदमियों को वो काम पर लगा देता है। जोंग को उसकी पुरानी होम ओनर थी उसने बुलाया होता है। अब वो वहाँ नहीं रह रहा तो यून के जो लेटर्स है वो वही जाते हैं। ये लेटर्स जोंग को मिल जाते हैं। अब जो लेटर में का एड्रेस है ये अलग है। योंग जो होता है ये कंप्यूटर सेंटर चलाने वाला जो फ्रेंड है इसके कंप्यूटर सेंटर में अब रह रहा होता है। अपने फ्रेंड को वो कहता है ये जो लोकेशन है प्लीज़ इसका पता करो। जोंग फिर ये लेटर पढ़ता है। इस लेटर में युंग कहती है कि मैं पेरिस में थी, वो बहुत ही कोल्ड था, पर अब मैं ट्रॉपिकल आइलैंड में आ चुकी हूँ। यहाँ बहुत ही गर्मी होती है। मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं है कि मैं तुम्हें लेटर्स लिख सकूँ। थोड़े से पैसों की मुझे ज़रूरत है। मुझे पता है कि तुम्हारी फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ही ख़राब हो सकती है, पर फिर भी उसे हेल्प अब चाहिए होती है। अपने बेटी का फ़ोटो वो मंगवाती है। योंग फिर योन को जो सब चीज़ें चाहिए होती है ये सब इकट्ठा करता है। एक्सप्रेस शिपिंग के ऑफिस में हो जाता है। वहाँ की जो लेडी होती है वो उसे कहती है कि ये शिप करने में ट्वेंटी डेज लग जाएंगे, ये बहुत ही ज़्यादा टाइम है। तो ये उसे सजेस्ट करती है कि अगर तुम कोरियन एम्बेसी से ये शिप करोगे तो ये बहुत ही फास्ट चला जाएगा। अब नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि जो गैंगस्टर था उसे ताइवान कहाँ है ये पता चल चुका है। चोंग को भी कॉल आ जाता है और वो जहाँ होता है यहाँ वो चले जाते हैं। ताइवान को बहुत ही मारने लग जाते हैं। तभी पुलिस वहाँ आती है। पुलिस ताइवान को ले लेती है और उससे पूछताछ करने लग जाती है। जोंग भी वहाँ आता है तो उससे देखकर वो सरप्राइज होते हैं। गैंगस्टर योंग से बात करता है, उसे कहता है कि तुम जो अब लड़ाई लड़ रहे हो इसमें परसिस्टेंट होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कभी भी हार मत मानना। ये कहकर वो चला जाता है। योंग फिर कोरियन एम्बेसी को कॉल लगाता है। उन्हें कहता है कि मनी ट्रांसफ़र मुझे करना है, अगर आपके थ्रू मैं करूँगा तो ये बहुत ही फास्ट हो जाएगा। यहाँ पे देयांग उसे कुछ अच्छे से आंसर नहीं करता। वो कहता है कि क्या हमें यही काम है, तुम्हारी वाइफ एक फेलन है, एक डिसग्रेस है इस कंट्री के लिए, हम इसे ज़्यादा कुछ मदद नहीं कर सकते। यून की हियरिंग होने वाली है या नहीं, इसके पहले उसका इंटरव्यू होता है। कुछ नए एविडेंस अगर होंगे तो उसकी डिफेंडेंट जज को बताती है। यूंग यहाँ कुछ भी बोल नहीं पाती क्योंकि उसे फ्रेंच भी नहीं आती और इंग्लिश भी उसे अच्छी नहीं आती। अब इसकी जो हियरिंग है और चार महीने के लिए पोस्टपोन हो जाती है। ये बाहर आकर अपने अटॉर्नी से कहती है कि कितना टाइम लग सकता है। अपनी तुटक भाषा में ही इससे सब कुछ बोल रही होती है। वो कहती है कि तुम्हारा ड्रग्स का केस है, दो साल तक लग सकते हैं सिर्फ तुम्हारा ट्रायल स्टार्ट होने में। यून बहुत ही डिसअपॉइंटेड होती है। अब जो पुलिस है इसने मोंदो को ढूंढ लिया है। जोंग वहाँ आता है और उसका झपक पड़ता है, उसे कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। पुलिस जोंग को समझाती है कि तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है, अगर इसने सही से गवाही दे दी कि योन को पता ही नहीं था कि उस बैग में क्या था तो योंग छूट सकती है। यून भी फिर उसे प्यार से समझाता है। जोंग का लेटर यून को मिलता है। इसमें इसकी बेटी की फोटो होती है। ये देखकर वो रोने लग जाती है। जोंग कहता है कि हम दोनों ठीक है, हमारे बारे में तुम्हें कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, तुम सिर्फ अपना ख्याल रखना। जो सब हुआ है ये मेरा ही फॉल्ट है, इसके लिए मैं बहुत ही गिल्टी महसूस करता हूँ। हम गिव अप नहीं करने वाले, हम होप रखेंगे कि तुम जल्द से जल्द यहाँ से बाहर आ जाओगी। अब इनकी जो डॉटर है ये ज़रा बड़ी होने लग गई है, तो युंग अपने लेटर में लिखती है कि उसकी फ़ोटो मुझे भेज दो, अगर मैं उसके बर्थडे के लिए वापस नहीं आ सकी तो उसे पार्क में लेकर जाना। वो अपने बेटी को लिखती है कि बहुत सारी पढ़ाई करना और फादर को ज़्यादा तकलीफ मत देना। अब यून जो है अब प्रिजन में अच्छे से घुल मिल चुकी है, उसकी अब फ्रेंड भी बन चुकी है, तो अब इसे ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रहा। यून को जज के सामने प्रॉब्लम आता है क्योंकि वहाँ ट्रांसलेटर ही नहीं होता जो कोरियन में बात कर सके और क्या हो रहा है ये सब यून को समझा सके।
ये सब प्रॉब्लम वो लेटर में लिखती है। जोंग फिर कोरियन एम्बेसी को कॉल करता है। वो कहता है कि ट्रांसलेटर वहाँ क्यों नहीं है। देयोन कहता है कि बहुत ही रिमोट फैसिलिटी में है, यहाँ पर हम किसी को भी नहीं भेज सकते, अगर भेजा जाए तो बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाएगा। ये हम टैक्स पेयर के मनी से कैसे ले सकते हैं? पहले हमारा बजट इतना कम है और अगर तुम्हारे वाइफ पर हमने खर्चा कर दिया तो लोग हमें क्या कहेंगे? हम एक ड्रग ट्रैफिकिंग करने वाली पर इतना ज़्यादा पैसा खर्च नहीं कर सकते। ये घटिया आंसर देकर कॉल कट कर देता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि मुंदो की हियरिंग चल रही होती है। मुंदो जो होता है अपने क्राइम के लिए कन्फेस कर लेता है और ये भी बता देता है कि यून की इसमें कुछ भी गलती नहीं थी। जोंग कोर्ट रूम में पूछता है कि अब क्या प्रोसेस होगी। वहाँ का लॉयर उसे कहता है कि जो भी ट्रांसक्रिप्ट इस कोर्ट रूम की है वो अब हम कोरियन एम्बेसी को सेंड करेंगे या फ्रेंच की एम्बेसी को ट्रांसलेट कर कर सेंड करेंगे और इसके बाद यून का जो ट्रायल है वो स्टार्ट हो जाएगा। वो जल्द से जल्द वहाँ से बाहर आ सकेगी। यून के लिए ट्रांसलेटर मिल नहीं पा रहा तो जोंग अपने फ्रेंड को लगाकर इंटरनेट पर मैसेज भेजता है। अगर कोई कोरियन फ्रांस में रह रहा होगा तो उसे ये मैसेज मिल सकता है। ये जो अब ट्रांसक्रिप्ट है जो कोरियन एम्बेसी को फ्रेंच एम्बेसी को भेजने हैं, इसका काम स्टार्ट हो जाता है। इसमें दो महीने लग जाते हैं। इसमें जोंग कॉल करता रहता है पर देयांग जो होता है इसे बहुत ही घटिया आंसर देता है। कोरियन एम्बेसी में एक बड़ा ऑफिसर आने वाला होता है। इस दिन उनके ऑफिस में बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली सब लोग काम कर रहे होते हैं। इस ऑफिस में जो मेस होती है ये देयुन देखता है। देयोंग सबको कहता है कि ऑफिसर आएगा और हम अगर ऐसे दिखेंगे हमारी रिपुटेशन के लिए अच्छा नहीं होगा। ये सब उन्हें साफ करने के लिए बोलता है। ये साफ करते करते जो ट्रांसलेशन था, जो उन्हें भेजना था, इसकी फाइल नीचे गिर जाती है। ये अलग टेबल पर चली जाती है और बहुत सारा टाइम गुजर जाता है। जो पेपर वर्क ख़राब है, जो इन्हें नहीं लगने वाला, इसको श्रेड करते हैं। इसी श्रेडिंग के फाइल्स में वो चली गई होती है। इस ट्रांसलेशन के पेपर्स को वो श्रेड कर लेते हैं। ये उनको जज के सामने फिर से हियरिंग होती है। जो कोरियन एम्बेसी है उसने पेपर वर्क सेंड नहीं किया है तो फिर से चार महीने के लिए उसका ट्रायल पोस्टपोन हो जाता है। ये समझ में नहीं पाती ये हो क्या रहा है। जोंग ने अपनी बेटी को उसके एंड के यहाँ छोड़ा हुआ होता है पर वो थोड़ा सा गिर जाती है और हर्ट हो जाती है। जोंग फिर अपनी बेटी को लेकर चला जाता है तो अपने साथ ही अब उसे रखने वाला होता है। जोंग की बेटी का बर्थडे आ जाता है, उसे पार्क में वो ले जाता है। इस दिन उसे ज़्यादा कुछ तकलीफ नहीं देती। ये उनको जेल की गाड़ी में से ले जा रहा होता है तभी गाड़ी रुक जाती है। जेल की एक गार्ड होती है जो इसे ज़बरदस्ती कर कर इसे इंटीमेट होना चाहती है। यून बहुत ही चिल्लाती है। वहाँ से एक गाड़ी जा रही होती है, तभी ये लोग रुक जाते हैं और क्या आवाज़ आ रही है ये देखने लग जाते हैं। युंग बहुत ही डर गई होती है तो ये भागने लग जाती है। ये भागते भागते सी के पास आ जाती है। ये कैरिबियन सी होता है। जोंग जो होता है ये अपना सामान देख रहा होता है, अपनी पुरानी यादें वो फिर से जी रहा होता है। इसमें उसे कैरिबियन सी का एक पॉम्पलेट दिखता है। यून और जोंग ने डिसाइड किया था कि वो अपनी टेंथ एनिवर्सरी पर इस आइलैंड पर आएंगे।
कैरिबियन उन्हें देखना था। अब हमें दिखता है कि जोंग और उसकी बेटी अच्छे से अपने रूटीन में घुल मिल चुके हैं। यून की बेटी को यून की अब ज़्यादा याद नहीं आती। यून भागने वाली थी, इसलिए उसे काल कोठरी में डाल दिया जाता है। अब यून का ट्रायल शुरू होने वाला है तो उसे सिटी में लाया जाता है। वो सिटी में ही एक रूम पे रहने वाली होती है। जोंग को पता चलता है कि पेपर वर्क फ्रांस में गई ही नहीं है, इसीलिए कोरियन एम्बेसी के आगे वो कार्डबोर्ड्स लेकर खड़ा हो जाता है। वो ट्राई करता है कि कोई उसे नोटिस कर ले, पर ये कोई नोटिस नहीं कर पाता। जोंग का जो इंटरनेट कैफे वाला फ्रेंड होता है, ये सब वो इंटरनेट पर डाल देते हैं। इससे कोरियन एम्बेसी पर प्रेशर बढ़ जाता है। देयोंग और उसका जो बॉस होता है, इन पर भी प्रेशर आ जाता है। इन्हें फिर इंक्वायरी करने के लिए फ्रांस जाना पड़ता है। ये यून से मिलने आते हैं। ये इसे सहारा देने की वजह उसे कहते हैं कि तुम पॉजिटिव थिंकिंग करो, तुम्हें बहुत सारे साल यहाँ रुकना पड़ सकता है, तो तुम मेडिटेशन करो, इस रूम में तुम यही कर सकती हो। बहुत ही लापरवाह उसे आंसर देते हैं और थोड़े पैसे देकर वहाँ से चले जाते हैं। यून ये पैसे फिर से उन्हें पार्सल कर देती है। यून जब सुनती है कि बहुत सारे साल उसे यहाँ रहना पड़ेगा, दस साल इसे रहना पड़ सकता है, तो ये बहुत ही डिस्टर्ब हो जाती है। जज जहाँ होता है उसे वो मिलने जाती है, पर गार्ड्स उसे रोक लेते हैं। यून बहुत ही अकेला महसूस करती है। उनकी जो जेल में फ्रेंड थी उस जेल के बाहर वो आती है, उसे दूर से आवाज़ देती है, उसे पूछती है कि वो कैसी है। उसकी फ्रेंड भी उसे आवाज़ देती है कि वो ठीक है। यून के बारे में वो पूछती है। फिर ये सी के पास आ जाती है, अपने लेटर में लिखती है कि हम टेंथ एनिवर्सरी पर यहाँ आने वाले थे। मैं ये विश करती थी, मैं कितनी गलत थी। मुझे लगता है कि मैं एक बुरे सपने में हूँ। तुम दोनों यानी कि जोंग और उसकी बेटी ये बहुत ही सफ़र कर रहे हैं, ये मैं सहन नहीं कर सकती। अपने आप का तुम ख्याल रखना, ये इस लेटर में लिखती है। यानी कि इसके बाद वो सुसाइड करने का अटेम्प्ट करती है। इसे हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। योंग कोरियन एम्बेसी में आता है। यहाँ प्रेस रिलीज चल रही होती है। योंग यहाँ बहुत ज़्यादा तमाशा खड़ा कर लेता है। इनसे पूछ रहा होता है, इनसे एटलीस्ट बता दो ये यून कैसी है। जब वह बाहर आता है तो एक रिपोर्टर उससे मिलता है। वो कहता है कि मुझे तुम्हारी वाइफ पर स्टोरी करनी है, हम उसे मिलने के लिए फ्रांस जाने वाले हैं, क्या तुम हमारे साथ आओगे? जोंग को बहुत ही अच्छा लगता है। जोंग फ्रांस आ जाता है और यून से मिलता है। ये एक दूसरे को हक करते हैं और रोने लग जाते हैं। यून बिलीव नहीं कर पाती कि ये सचमुच में घर आया है। जोंग अपने बेटी की वीडियो उसे दिखाता है। अब जोंग ने इससे मिल लिया है तो अब इसे फिर से घर जाना पड़ेगा। इन्हें एक दूसरे को छोड़ने में बहुत ही तकलीफ होती है, पर इन्हें अब जाना पड़ता है। जो सब रिपोर्टर है और जोंग, ये सब कोरियन एम्बेसी आ जाते हैं। उनसे सवाल पूछने लग जाते हैं। उन्हें ट्रांसलेटर के बारे में पूछते हैं। जो बॉस होता है वो कहता है कि हमारे जो मनी और रिसोर्सेस है इसमें हमने बहुत ट्राई किया था, पर हमें फ्रांस में कोई भी नहीं मिला। रिपोर्टर कहते हैं कि वह एक कोरियन थी, यह हमें इंटरनेट पर मिली है, पर तुमने कुछ दखल ही नहीं ली थी। ये उन्हें बहुत ज़्यादा ब्लेम कर रहे होते हैं। ये फिर इन्हें पेपर्स के बारे में पूछते हैं कि तुम्हें फ्रांस को कुछ पेपर्स भेजने थे, वो तुमने क्यों नहीं भेजे। ये बॉस कहता है कि हमने तो भेजे थे, पर फ्रांस का जो सिस्टम है ये बहुत ही घटिया है, इन्होंने पेपर गुम कर दिए होंगे।
जोंग को इन पर बिलीव नहीं होता। वो कहता है तुमने पेपर तो सेंड किए थे तो इसकी कुछ रिसिप्ट होगी। ये बॉस उस पर चिढ़ जाता है और कहता है कि ऑफकोर्स हमारे पास रिसिप्ट है। ये फिर रिसिप्ट ढूँढने लग जाते हैं, पर इन्हें रिसिप्ट कहीं भी नहीं मिलती। जोंग फिर देयोंग पर झपक जाता है, उसे मारने की कोशिश करता है। ये सिचुएशन ज़रा कंट्रोल करते हैं। यून ने इन पेपर के बारे में जोंग को बताया था, इसी वजह से ये सब हुआ है। तो अब ये जो कोरियन एम्बेसी के बॉस वगैरह है, ये यून से मिलने के लिए आती है। ये कहते हैं कि तुम्हारी वजह से ये सब हो रहा है, तुम एक क्रिमिनल हो और हम जैसे ईमानदार ऑफिसर्स को ये सब झेलना पड़ रहा है। तुम्हें क्या लगता है कि अगर तुम्हें वो पेपर मिल गए तो ज़्यादा कुछ डिफरेंस होगा? ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। जो तुम्हारे होप है ये सब तुम छोड़ दो। यूंग बहुत ही रोने लग जाती है। ये जोंग को कॉल करती है और कहती है, कैसे मैं होप छोड़ सकती हूँ, यही तो मेरे लिए लास्ट चांस है। जोंग उसे कहता है कि अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है, हम और भी लड़ने वाले हैं। जो टीवी वाले होते हैं इन पर फ्रांस का गवर्नमेंट प्रेशर लगाता है कि जो स्टोरी उन्होंने की है ये रन नहीं करनी है। इसके बाद फिर जोंग अपने फ्रेंड के पास आता है, वो इंटरनेट पर ये सब लीक कर देते हैं। इसके बाद बहुत सारे लोग इन्हें सपोर्ट करने लग जाते हैं, बहुत सारे शेयर्स होते हैं, बहुत कुछ हलचल मच जाती है। इसके बाद सब पर प्रेशर आ जाता है। जो डॉक्यूमेंट्स थे, जो कोरियन एम्बेसी ने डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजे थे, अब फ्रांस के पास आ चुके होते हैं। यून को एक अच्छा सा लॉयर मिल जाता है। इसकी हियरिंग अब स्टार्ट हो जाती है। इस हियरिंग में यून का जो लॉयर होता है ये सबको समझाता है कि इसको पता ही नहीं था कि इसके पास ड्रग्स है। इसकी गवाही हो जाने के बाद जज अब फैसला सुनाने वाला होता है। जज यून से पूछता है कि क्या तुम्हें कुछ बोलना है। यून खड़ी हो जाती है। वो कहती है कि हाँ मैं गिल्टी हूँ, थोड़े से पैसों के लिए मैंने काम किया था, पर यह जो सब हो रहा है इसकी सज़ा मेरी फैमिली भुगत रही है, इसे घर जाना है। ये वो जज को कहती है। मेरी बेटी चार साल की थी पर अब वो छः साल की हो चुकी है, अपनी मदर के बिना उसे जीना पड़ रहा है, मुझे प्लीज़ घर जाने दो। ये अपील वो जज से करती है। जज थोड़ी देर बाद फिर से वहाँ आता है, उसे एक साल की सज़ा देता है, पर ऑलरेडी यून ने दो साल जेल में स्पेंड की है तो अब उसे सज़ा नहीं होने वाली, वो डायरेक्टली अब घर जाने वाली होती है। ये बहुत ही खुश हो जाती है। ये फिर एयरपोर्ट पर आती है, जोंग उसे मिलता है, अपने बेटी से वो मिलती है। उसकी बेटी उसे आइडेंटिफाई नहीं कर पाती, इसका जो चेहरा होता है ये वो भूल चुकी होती है। ये डर रही होती है तो जोंग उसे कहता है कि मदर के पास जाओ। यूंग की बेटी उसे पूछती है कि क्या तुम मेरी ही मदर हो। ये फिर उसे गले लगाती है। इसके बाद फिर हमें इनका जो रूटीन था वो फिर से स्टार्ट हो चुका है, ये हमें दिखता है। यून अपने बेटी के बाल बना रही होती है। जोंग थोड़ी देर बाद घर आता है। इस सीजन में पहली बार आज स्नो गिरने वाला होता है। स्नो गिरना स्टार्ट हो जाता है। ये सबको बाहर बुलाता है, एक कैमरा वो लाता है, एक फैमिली फोटो वो लेने वाले होते हैं। तभी जोंग को फिर से कॉल आता है। कोरियन एम्बेसी से कॉल होता है, उसे कहा जाता है कि एक गुड न्यूज़ है, तुम्हारी वाइफ घर पर आने वाली है। जोंग को इस पर गुस्सा आता है पर वो इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता। कैमरा ऑन करता है और फैमिली फ़ोटो में आ जाता है और एक स्माइल करते हुए एक बढ़िया सी वो फ़ोटो निकालते हैं। इनकी फैमिली अब फिर से बन चुकी है। यही मूवी ख़त्म हो जाती है।
इसके बाद इन क्रेडिट्स में हमें पता चलता है कि इन दोनों को और एक बेटी हुई थी। एक हैप्पी लाइफ ये सब जी रहे हैं। हमारे लाइफ में हमारी सिचुएशन कितनी भी ख़राब हो पर फिर भी हमें गिव अप नहीं करना है। कितने भी बुरे दिन हमें आ जाए पर फिर भी हम इसे एडजस्ट कर सकते हैं। इन बुरे दिनों से हम बाहर आ सकते हैं। जो कुछ हमें चाहिए इसके लिए हमें कभी भी गिव अप नहीं करना है। इसी अच्छे से मैसेज के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबा दीजिए, यानी कि आपको सब movies मिलती रहे। हम वैसे मिलेंगे एक नई मूवी के साथ, तब तक के लिए thank you और आप अपने आप का ख्याल रखिए।